क्या आप जानते हैं कि संतों का रैप्चर कब होगा? प्रकाशित वाकिया ध्याइदर स्वचन एक से ग्यारा आईए, अब हम अपना ध्यान इस विशे की और मोडे कि रैप्चर कब होगा? बाइबल में ऐसे कई भागे जो रैप्चर के बारे में बात करते हैं नए नियम में कई भागे जो इस पर चर्चा करते हैं और ऐसा ही पुराना नियम भी है जहां इसे देख सकते हैं उदारन के लिए एलिया जो आग के रत्मे स्वर्ग पर चड़ गया और हनोग जो परमेश्वर के साथ चला और उसकी द्वारा उठा लिया गया जैसा कि देखा जा सकता है बाइबल कई जगों उपर रैप्चर की बात करती है रैप्चर का अर्थ है उठाना यहां परमेश्वर के अपने लोगों को अपनी सामर्थ के द्वारा स्वर्ग में उपर उठाने के लिए संदर भी करता है आला कि बाइबल में जो सबसे अधिक उल्जन भरा प्रश्ण है वह है रैप्शर का प्रश्ण परमेश्वर अपने लोगों को कब उपर उठाएगा रैप्शर के समय का यह प्रश्ण धार्मिक मसीही में सबसे अधिक पुछे जाने वाले प्रश्णों में से एक है आईए हम पहला थिसलोनिकियों अधियाचार वचन 14 से 17 को खोलते हैं और देखते हैं कि परमेश्वर पाउलुस के द्वरा हमें क्या बताना चाहता है तक बचे रहेंगे सोये हुवों से कभी आगे न बढ़ेंगे क्योंकि प्रभु आप ही स्वर्ग से उत्रेगा उस समय ललकार और प्रधान दूद का श्रब्द सुनाई देगा और परमेश्वर की तुरे ही फुकी जाएगी और जो मसी में मरे हैं वे पहले जी उठेंगे तब हम जो जीवित और बचे रहेंगे उनके साथ बादलों पर उठा लिये जाएंगे कि हवा में प्रभु से मिले और इस रिती से हम सदा प्रभु के साथ रहेंगे यहुदा अधिया एक वचन 14 में परमेश्वर हमें यह भी बताता है हनोक ने भी जो आदम से सांत्वी पीडी में था इनके विशे में यहां भविश्यवानी की देखो प्रभु अपने लाखोग पवित्रों के साथ हाया दूसरे सब्दों में प्रधान सुर्दुत के तुरही फूक ने परमेश्वर के द्वारा संतों को हवा में उठाया जाएगा और थोड़ी देर के लिए हवा में रहेंगे और फिर हमारे परमेश्वर के साथ पृत्वी पर उतरेंगे यहां रैप्चर का बाईवल आधारित वीवरण है उपरोप्त भाग को हमने पहले क्यों देखा इसका कारण यह है कि प्रकाशित वाकिया अध्याय दस्त में बताता है कि रैप्चर कपाएगा जैसा कि मैंने पहले उल्ले किया है इस अध्याय का मूल अंज सांतवे वच्छन में पाय जाता है वरन सांत्वे स्वर्धुत के तुरेई फुकने पर होने वाले शब्द के दिनों में से परमेश्वर का गुप्त मनोरत उस्सु समाचार के अनुसाथ जो उसने अपने दास भविश्य वक्ताओं को दिया पूरा होगा यह वच्ण रैप्चर के बारे में हमारे सभी प्रश्णों का उत्तर देने की कुझी है क्योंकि यह हमें बताता है कि रैप्चर कव होगा परमेश्वर यहना के पास दर्शन में एक शक्तिशाली दूद भेचता है और वह दिखाता है कि इस स्वर्ग दूद के माध्यम से क्या करेगा जैसे कि प्रभू इस पूत्वी पर आया हो इस स्वर्ग दूद ने स्वर्ग की और अपना हाथ उठा कर कहा और जो युगान युग जीवता है और जिसने स्वर्ग को और जो कुछ उसमें है और पृत्वी को और जो कुछ उस पर है और समुद्र को और जो कुछ उसमें है सुरुजा उसी की शफत खा कर कहा अब तो और देर न होगी, अब तो और देर न होगी इसका मतलब है कि अब और देर करने का कोई कारण नहीं है, इसका अर्थ है समय नहीं है, कोई समय नहीं है, इसका मतलब है कि सात्वे दूत की आवास की दिन, परमेश्वर का रहस्य पूरा हो जाएगा, क्योंकि परमेश्वर ने अ इस प्रकार पद साथ में परमेश्वर का वचन की वरंशांत्वे स्वर्दुत के तुरही फुकने पर होने वाले श्रब्द की दिनों में परमेश्वर का गुप्त मनोरत उस सुसमाचार के अनुसार जो उसने अपने दाज भविश्य वक्ताओं को दिया पूरा होगा यह रेप्चर के समय को संदर्वित करता है अन्यत्र पॉलुस ने भी कहा कि रेप्चर एक प्रधान स्वर्दुत की आवास और परमेश्वर की तुरही की आवास के साथ होगा यह वही है जो पॉलुस ने मन में भूद था और यहां बाइबल के अन्य सभी संदर्वो के लिए भी रेप्चर के लिए प्रारम भिग बिंदु है वरस साथवे स्वर्दुत के तुरही फुकने पर होने वाले शब्द के दिनों में परमेश्वर का गुप्त मनोरत उस सुसमाचार के अनुसार जो उसने अपने दास बविश्य वक्ताओं को दिया पूरा होगा यह वचर हमें बताता है कि शंतो का रेप्चर तब होगा जब सांत्वा स्वर्दुत अपनी तुरही फुकता है उन्हें हवा में उठाता है जब परमेश्वर के सेवों को ने पानी और आत्मा के सुसमाचार को खोई हुई आत्माउ तक फैलाया तो पवित्र आत्मा वास्तों में उन विश्वास्यों के दिलों पर उत्रा जिन्हों ने सच्चे सुसमाचार को स्विकार किया और विवास्तों में परमेश्वर की संतान बन गए यह हमारे लिए समान है कि रैप्चर यानि परमेश्वर का रहस्या संतों को हवं में उठा कर वास्तवित्या में बदल लाएक जाए इसके बाद परमेश्वर इस दुनिया को पूरी तरह से साथ कटोरों की आखरी विपत्या डाल कर नश्ट कर देंगे इस दर्ती पर परमेश्वर के राज्य को लाएंगे जहां हम एक अजार साल तक मसी के साथ शाषन करेंगे और फिर हमें नए स्वर्ग और कृत्वी पर ले जाएंगे जहां हम हमेशा के लिए रहेंगे युहन्ना को आने वाले रैप्चर के बारे में बताने के बाद परमेश्वर ने उसे छोटी किताब खाने और फिर से भविश्यवानी करने के आग्या दी सबसे महत्वपूना सबक जो परमेश्वर ने सेवकों को इन अंतिम दिनों में रहने वाले संतों को सिखाना चाहिए वो हैं रैप्चर की घटना और उसका सही समय उन्हें इन पाठों को बाइबल के आधार पर सही शब्दों में पढ़ना चाहिए उन्हें पानी और आत्मा के सुसमाचार का सही सही प्रचार करना चाहिए परमेश्वर के सेवकों को और उनके संतों को जो अंति के समय में जी रहे हैं यहीं करना चाहिए इस प्रकार परमेश्वर ने संतों को इन कार्यों को साथ साथ उनके रहस्य को प्रकट करने का नाम सौपा है परमेश्वर हमें बताता है कि वह विलंब नहीं करेगा परंतो अपने कार्यों को बिना सफलता के पूरा करेगा जब समय आएगा परमेश्वर सब कुछ वास्तविक्ता में पुरा करेगा अधियाई 11 में जैतुन के दो पेड़ियानी दो भविश्य वक्ता दिखाई देते हैं परमेश्वर के ये दो सेवक जो जैतुन के दो व्रुक्षों के रूप में प्रतित है मसी विरुदी के द्वारा उसके विरुद लडाई में मारे जाएंगे परंतु वो फिर से मरे हुव में से जी उठेंगे और साड़े तीन दिनों में रैप्चर किये जाएंगे दूसरे सब्दों में परमेश्वर हमें विविन अवसरों पर दिखाता है कि रैप्चर तब होगा जब संत मसी विरुदी के इस समय में सहीद हो जाएंगे जो हमें पहले से पता होना चाहिए वह है कि संत महान क्लेस के मध्य में जीवित रहेंगे इस पुर्थी उपर तब तक रहेंगे जब तक कि साथ तुर्यों की विपत्यों की पहली च्छ विपत्या समाप्त नहीं हो जाती और परमेश्वर साथ तुर्यों की इन विपत्यों से संतों की रक्षा करेगा अर्थात परमेश्र छट्टी विपत्ति तक उनकी रक्षा करेगा लेकिन अंत्वे मसी विरोधी उन्हें अपने अत्याचार की चरम सिमा पर मार डालेगा क्योंकि वहाँ परमेश्र की विरुध अपना अंतिम संगर्ज करता है संत इस समय जिस रुट्ट्य को गले लगाएंगे वहाँ उनकी शहादत है क्योंकि वे अपने विश्वास की रक्षा के लिए धर्मी मौत मरेंगे हम इसे शहादत कहते हैं इसलिए हमें विश्वास करना चाहिए कि इस सहादत के बाद रैप्चर आएगा और दूसरों को भी इस विश्वास का प्रचार करना चाहिए बहुत से लोग इस बात को लेकर बहुत ब्रहमित है कि रैप्चर महा कलेस से पहले होगा या बाद में पुराने दिनों में लोग सोचते थे कि मसी कलेस के बाद वापस आएगा और संत येशु के इस दूसरे आगवन के साथ उपर उठाए जाएंगे लेकिन आजकल अधिकांस मसी विश्वास करते हैं कि रैप्चर महान कलेस से पहले आएगा वे सोचते हैं कि साथ तुरियों का या साथ कटोरों की विपतियों से उनका कोई लेना देना नहीं होना और जब वे अपने दैनिक सामानिया और उत्तम जीवन को व्यतित करेंगे तब वे उपर उठा लिये जाएंगे लेकिन हमें इस जूटी शिक्सा से धोका नहीं खाना चाहिए ये लोग रैप्चर के समय के बारे में अपने ज्यान और समझ में बहुत गलत है जैसे जैसे संथ का समय निकट और निकट आता जाएगा उनकी धार्मिकता कम होती जाएगी और उनका विश्वास गायब हो जाएगा जब मैं आपसे कहता हूँ कि रैप्चर महा कलेस के बीच में आएगा तो मैं यह नहीं कह रहा हूँ कि आप और भी पवित्र बनो मैं बस इतना कहना चाहता हूं कि आप रैप्चर के समय की स्पष्ट समझ रखे और क्लेश पूर्वा रैप्चर की जूटी सिक्सा से दुर भागे क्योंकि वचन साथ में परमेश्वर हमें विस्तार से बताता है वरन साथवे स्वर्दुत के तुरई फुकने पर होने वाने श्रब्द की दिनों में परमेश्वर का गुप्त मनोरत उस सुसमाचार के अनुसार जो उसने अपने दास भविश्य वक्ताओं को दिया पूरा होगा जब साथ कटोरों की विपत्या उंडेली जाएगी तो साथ तुरईयों की पीछली विपत्यों की विपरीट वेलगातार एक के बाद एक उंडेली जाएगी हम संतों को यहां समझना चाहिए प्रकाशित्वा की अध्याई सोला वचन एक और दो हमें बताता है फिर मैंने मंदिर में किसी को उंचे सब्द से उन साथो स्वर्ध दूत से यह कहते हुए सुना जाओ परमेश्वर के प्रकोप के साथो कटोरों को पृत्वी पर उंडेल दो अताँ पहले स्वर्ध दूत ने जाकर अपना कटोरा पृत्वी पर उंडेल दिया तब अन्मनुष्यों के जिन पर पशुकी छाक थी और जो उसकी मुर्ती की पुजा करते थे एक प्रकार का बुरा और दुखदाई फोड़ा निकला बचे हुए कटोरों को एक पंक्ती में डालना इस पहली विपत्वी का अनुसरन करना है जैसे कि विपत्या एक आटो पाइलेट मोड में हो साथ स्वर्दूत एक की बाद एक अपने कटोरे को खाली कर रहे है न तो तुरही की आवाज और नहीं कुछ और दूसरे सब्दों में साथ कटोरों को एक पंक्ती में डालने से परमेश्वरी संसार को पूरी तरह से नश्ट कर देगा क्यों? क्योंकि साथ कटोरों की विपत्या डालने से सब कुछ समाप्थ हो जाएगा जो सब मिलकर साथ वी तुरही की विपत्या लाई जाती है तो एक और दूसरी विपत्य के बीच कम से कम कुछ विराम होते है लेकिन साथ कटोरों की विपत्यों के साथ ऐसा कोई विराम नहीं होता है क्योंकि साथ कटोरों की ये विपत्या अंतिंग शन के लिए आरक्षित है साथ तुरहियों के विपत्यों को उनके करम में लाने के बाद जब अंतिम तुरही बचती है तो दुनिया एक नए स्थर पर चली जाती है जहां सब कुछ समाप्त हो जाएगा इसलिए प्रकाशित वाकिया ध्याई 11 वचन 15 से 18 में दर्च किया गया है जब साथवे दूत ने तुरही फुकी तो स्वर्ग में इस विशय के बड़े बड़े शब्द होने लगे जगत का राज्य हमारे प्रभु का और उसके मसी का हो गया और वहाँ युगान यूग राज्य करेगा तब 24 प्राची नों जो परमेश्वर के सामने अपने अपने सिहांसन पर बैठे थे मूँ के बल गिर्प कर परमेश्वर को दंडवत करके यह कहने लगे हे शर्वर सक्तिमान प्रभु परमेश्वर जो है और जो था हम तेरा धन्यवात करते हैं कि तुने अपनी बड़ी सामर्थ को काम में लाकर राज्य किया है जातियों ने क्रोध किया पर तेरा प्रकोक आपड़ा और वहां समय आप पहुचाए कि मरे हुओ का न्याय किया जाए और तेरे दास भविश्य वक्ताओ और पवित्र लोगों को और उन छोटे बड़ों को जो तेरे नाम से डरते हैं बदला दिया जाए और पृत्वी के बिगाड़ दे वालों को नस्ट किये जाए यहां कहा गया है कि जब सात्वे स्वर्दूत न अपनी तुरही फुकी तो यहां कहते हुए एक बड़े शब्द सुनाई दिये जगत का राज्य हमारे प्रभु का और उसके मसी का हो गया और वहां युगान यूग राज्य करेगा लेकिन वहां विपत्ती का कोई उलेक नहीं है क्यों क्यों क्योंकि सात्वी तुरही बजने के तुरंद बाद सात्वी विपत्ती नहीं थी बलकि रैप्चर था परमेश्वर संतों को पुनरुथित करेगा और उन्हें उठाएगा दोनों को यानि जो अभी भी पूत्वी पर जी रहे हैं और जो पहले से ही मर चुके हैं और जब उनका रैक्चर समाप्त हो जाएगा तो वहां साथ कटोरों की विपत्या डाल देगा और दुनिया को पूरी तरह से नश्ट कर देगा यदि हम यहां जानते हैं कि वास्तों में हमारा रैक्चर कब होगा तो हमें केवल प्रकाशितवा की अधिहाई 10 वचन साथ में पाए गए परमेश्वर के वचन को देखना होगा परमेश्वर का गुप्त मनोरत इस समय निश्चित रूप से पूरा हो जाएगा जैसा कि उसने अपने सिवकों को भविश्य वक्ताओं के रूप में गोशित किया था यहां परमेश्वर का गुप्त मनोरत रैक्चर को संदर्वित करता है और किसी को नहीं बलकि संतों को यहां मैं आपकी स्पष्ट समझ और सही विश्वास के लिए एक और भाग रस्तुत करता हूँ फिर से बाइबल कहती है देखो मैं तुम से भेद की बात कहता हूँ हम सब नहीं सोएंगे परन्तु सब बदल जाएंगे और यहां क्षण भर में पलक मारते ही अंतिम तुरही फुकते ही होगा क्योंकि तुरही फुकी जाएगी और मुर्दे अविनाशी दसा में उठाए जाएंगे और हम बदल जाएंगे पहले कुरंथियो अध्याई 15 वचन 51 और 52 क्या बाइबल स्पस्ट रुप से नहीं कहती है कि संतों का पुनरुथान अंतिम तुरही पर होगा जब तुरही बचती है तो मसी में मरे हुवो को अविनाशी रुप से जिलाया जाएगा और हम भी एक पल में बदल दिये जाएंगे ताकि हमारा रैप्चर हो सके वहाँ स्वर्दुथ जो अध्याय दस में प्रकट होता है परमेश्वर द्वारा भेजा गया शक्ति शाली स्वर्दुथ है जो पहले च्छा तुरही बजाने वाले अन्य स्वर्दुथों से अलग है जब हम देखते हैं कि यह सक्तिशाली श्वर्दूत ने क्या किया तो वह परमेश्वर की तरह दिखाई देता है कि हम उसे शायद परमेश्वर मान ले उसके सिर पर मेग धनुस्था उसका मूस्तूरिय के समान और उसके पाउं आग के खंबे के समान थे उसके हाथ में एक छोटी सी खुली हुई पुस्तक थी उसने अपना दाहिना पाउं समुद्र पर और बाया पाउं पुर्थ्वी पर रखा पर ऐसे बड़े सब्द से चिलाया जैसा सहीं गरशता है और जब वह चिलाया तो गरजन के साथ सब्द सुनाई दिये दूसरे सब्दों में हम इस स्वर्दूत को परमेश्वर समझ सकते हैं क्योंकि यहां शक्ति साली स्वर्दूत येश्व की और से उन सभी कामों को अंजाम देता है जो येश्व मसी को करना है यह हमें बताता है कि परमेश्वर यहां सब कार्य इस शक्ति साली श्वर्दूद के द्वारा कर देगा यह हमें बताता है कि यह श्वर्दूद समुद्र और भूमी पर अपना पैर रखता है उन दोनों को नश्ट कर देगा और जब गर्जन सुनाई देगी तो वहां वो सब कुछ पूरा करेगा जो परमेश्वर ने येशु मसी में ब्रह्मान और मनुष्य जाती के निर्मान की शुरुआत से ही योजना बनाई थी साथ तुर्यों की विपत्यों के दोरान हम संत जीवित रहेंगे और पहली च्छ विपत्यों का अनुभाव करेंगे और हम तब तक सुसमाचार का प्रचार करते रहेंगे परमिश्वन ने युहानना को छोटी कुस्तक लेने और खाने और फिर से भविश्यवानी करने के लिए कहा लेकिन यहां वचन भी आप और मेरी और निर्देशित करता है अर्थाथ हमें अपने विश्वास में बने रहना चाहिए और जीवित रहना चाहिए जब सात्वी तुरही बचती है तो हमारा रैप्चर सच हो जाएगा हमें अपने रैप्चर की सत्य को पहचारना चाहिए विश्वास में इसे थामे रहना चाहिए और वचन को सुनना चाहिए और इस दिन के आने तक सू समाचार का प्रचार करना चाहिए जब तक सांतवी तुरई नहीं बचती तब तक मसी विरोधी स्विपती के भी सक्रिय रहेगा संत इसके साथ सहीद हो जाएंगे और उसके तुरंत बाद उनका रैप्चर किया जाएगा इस प्रकार इस अंत के समय में भी जब कई विश्वासयों का येशु पर से विश्वास हिल गया है और कम हो रहा है आपको और मुझे अभी भी विश्वास से जीना चाहिए दूसरे सब्दों में हमें विश्वास करना चाहिए कि हमारा रैप्चर सांतवी तुरई के बजने के ठीक बाद आएगा और इस विश्वास के दवारा अपना जीवन वेतित करना है हम सिग्रेई साथ तुरईों के विपतियों को अपनी आखों से देखेंगे हम पहली से छटी तक इन विपतियों को अपनी आखों से देखेंगे और गिनेंगे इसके बाद जब हम संतों को सहज भाव से लगेगा कि हमारी सहाधत का समय आ गया है तो हम वास्तों में उसी के अनुसार सहीद होंगे यह नो तो परियों की कहानी है और नहीं विज्ञान कथा नहीं यहा कुछ ऐसा है जिस पर आप अपनी मर्जी से विश्वास कर सकते हैं यह नहीं कर सकते आपके और मेरे साथ वास्तों में ऐसा ही होगा प्रकाशित वाक्य अध्याईदस वचन साथ वह पज्यो प्रकाशित वाके की पुस्तत में से सबसे सपष्ट रुपसे रेप्चर को दर्शाता है हमें बताता है कि संतों का रेप्चर सांत्वी तुरई के बजने के साथ हाएगा और संतार साथ कटोरे की विपत्यों के साथ समाप्त हो जाएगा संतों को उपर उठाने के बाद परमेश्वर पूरी दुनिया को नश्ट करेंगे जब सभी संत का रेप्चर हो जाएगा तो वे हवा में प्रभु की स्तूती करेंगे प्रभु इस पृत्वी पर साथ कटोरे की विपत्यों डाली जाएगी और जगत का सर्वनाश करेगा और जब साथ कटोरे की विपत्यों समाप्त होगी तब पवित्र लोग प्रभु के साथ नई पृत्वी पर उतरेंगे और फिर हजार साल का राज्य, यानि मसी का राज्य इस पृत्वी पर बनाया जाएगा आज के मसीही ज़्यादा तर क्लेस पुर्वर एक्चर का समर्ठन करते हैं और आजकल उनमें से कुछ हजार साल के राज्य ना होने की वकालत भी करने के लगते है अर्थात, 1000 साल के राज्य जैसी कोई चीज नहीं है तो फिर क्या 1000 साल का राज्य एक वास्तविता नहीं है? ऐसे कई लोग है जो इन दिनों ऐसा विश्वास करते हैं उन में से कुछ जो कोरिया के कुछ सबसे बड़े कलीशय में सेवकाई करते हैं यहां तक घोशना करते हैं कि प्रकाशित वाक्य में 666 के चिनह से लेकर रैप्चर तक सब कुछ तथ्यात्मक नहीं है, बलकि केवल प्रतिकात्मक है. जिसा कि बाइबल हमारे प्रभू ने एक बार पुछा था, जब मनुश्य का पुत्र आएगा तो क्या वहां वास्तों में प्रतिव पर विश्वास पाएगा? इन अंतिम समय में सच्चे विश्वासयों को खोजना निश्वित रूप से बहुत कठीन है, लेकिन प्रभू हमें बताता है कि हमारा रैप्चर वास्तों में वास्तवित्ता के रूप में होगा, जब हमारा रैप्चर होगा तो हम हवा में प्रभू से मिलेंगे और उसकी स आशिशो तक हर उस चीज के बीच में जो नवीनी कुरूत होती है नया जीवन जीएंगे हम परमेश्वर के द्वारा ऐसी महिमा पाकर जीवन जीएंगे आपको और मुझे इस विश्वास और इस आशा के साथ जीना चाहिए और जब हजार साल का राज्य समाप्त हो जाएगा हम नए स्वर्ग और नए पृत्वी में प्रवेश्व करेंगे और अनन्त सन्मान और महिमा में हमेशा के लिए मसी के साथ राज्य करेंगे जब हम हजार साल के राजी और नए स्वर्गुर पुत्वी में प्रवेश करते हैं तो सभी श्वर्दूत हमारी सेवा करेंगे सभी आत्मिक प्राणी प्रमेश्वर और येश्व मसी द्वारा रचा गया सारा संसार और उसमें जो कुछ भी है वहां किसका होगा वेश सब हमारे होंगे यही कारण है कि बाइबल बताती है कि जो भी चीजों के वारिस होंगे वे संथ है क्योंकि आप और मैं संथ है जो पानी और आत्म के सुसमचार के द्वारा नया जिन्म पाय हुए है हम परमेश्वर के वारिस और मसी के संगी वारिस है जिने सब कुछ विरासत में मिला है इस प्रकार आपको और मुझे विरासत से इस पृत्वी पर कठीनायों को दूर करना है और अपने विरासत के दीन को देखते हुए द्रड रहना चाहिए हमें परमेश्वर की सेना के रूप में युद करने वाला विश्वास भी रखना चाहिए परमेश्वर ने हमें बताया कि ये सभी चीजे जल्द ही बिना किसी देरी को पूरी होगी दूसरे सब्द में वे निश्टित रूप से सिग्रही पूरुना हो जाएगा फिर कुछ लोग सोच सकते हैं कि परमेश्वर न तो हमें इसके बारे में अधिक विस्तार से क्यों नहीं बताया इस प्रस्टनका उत्तर यह है कि आपने कार्यों को चिपाना परमेश्वर की बुद्धी है यदि परमेश्वर की योजना को विस्तार से लिखा जाता तो यहां इस संसार में बहुत अधिक हल्चल का कारण होता तब संत अंतिम दिन तक जिवित नहीं रह सकते अब विश्वास्यों द्वारा लगबग सभी संतों को मार डाला जाता और एक भी संत नहीं बचता यदि अंतिसमाई के बारे में हर विवरन बाइबल में लिखा गया होता तो जिनोंने पानिय और आत्मा से नया जन्म नहीं लिया है वे सभी नया जन्म पाय हुए विश्वास्यों को मार डालते अपने उद्दश्यों को छिपा कर परमेश्वर वहां केवल उनहीं के लिए प्रगट करता है जो योग्य है और अन्यता उन्हें बाकी लोगों से रहस्य वे बगता है यहां परमेश्वर का ग्यान है परमेश्वर ने अपनी योजना को हमारे सामने प्रगट किया है और हमें इसे जानने की अनुमती दी है किवल इसलिए कि इस यूग के संतों के लिए यह भावती आवशक है नया जन्म पाई हुई परमेश्वर की कलीसिया अब अंत के समय के बारे में विश्टार से बोल रहे हैं इसका अर्थ है कि अंत के दिन हमारे निकट आ रहे हैं क्योंकि कलेश का यूग निकट है इसलिए प्रकाशित वाक़े के वचन का प्रशार किया जाता है तकि संतों को अंते समय का उचित ज्यान हो ताकि वे इस जल्द आने वाले क्लेश को जिल सके और उस पर जय पा सके यहां तक कि नया जिन में पाए हुए लोग भी यदि वे बिना किसी ज्ञान की कलेश का सामना करते हैं तो उन्हें पता नहीं चलेगा कि क्या करना है और जब वास्तों में कलेश आता है तो वे बहुती भ्रह्म में पढ़ जाएंगे यहां भ्रह्म उन लोगों के लिए और भी अधिक होगा जो केवल अपने व्यक्तिगत विश्वास पर भरोसा करते हैं हम कल्पना कर सकते हैं कि कई अनिचुक आत्माई अपने अग्नानता और भ्रह्म में अंत समय आने पर गलत रास्ते पर जाने लगेगी क्या परमेश्वर ने आपको कुछ बताया जब आप प्रात्ना कर रहे थे तो क्या उसने आपको एक दर्शन नहीं दिखाया बहुत से लोग परमेश्वर से दर्शन पाने के लिए उत्ते जित होंगे परन्तु परमेश्वर कभी भी इस तरह से कार्य नहीं करता है, क्योंकि उसने पहले ही हमें आज्या दी है, इसके कान हो वहां सुन ले कि आत्मा कलीस्याओं से क्या कहता है, दूसरे सब्दों में संत को केवल वही सुनना चाहिए जो पवित्रा आत्मा कलिस्याओ के माध्यम से कहता है क्योंकि पवित्रा आत्मा परमेश्वर के वचन की निश्चित्ता देता है केवल वही गवाही देता है जो सत्य और सही है जब दुनिया के अंत में आने वाली विपतिया आती है तो हम संत निम्ने लिखीत कलेशों से आश्च्चरे चकी नहीं होंगे बलकि विश्वास ते जीएंगे क्योंकि तब तक हम सत्य का वचन सुन चुके होंगे और विश्वास से उसे अपने रिदय पर लिख चुके होंगे यही कारण है कि युहनना ने हमें पहले ही बता दिया कि भविश्य में क्या होगा और क्यों परमेश्वर के सेवक इस लिखित वचन की सीमा से भीतर सत्य का प्रचार करते हैं परमेश्वर के लिखित वचन से क्या होगा यह जानने और प्रचार करने के अलावा भविश्यवानी और कुछ नहीं है स्वपनया प्रात्ना में दर्शन देखने का दावा करना भविश्यवानी नहीं है यहां कभी न भूले कि हमारा रैप्चर अवस्या आएगा और हम परमेश्वर के संथ है और यहां न भूले कि अब आप एक संथ बन गए हैं जो अपने रैप्चर के समय हवा में मसी के साथ होंगे जो एक हजार साल तक जीने के लिए फिर से नई पृत्वी पर उतरेंगे और जो हमेशा के लिए नए स्वर्ग और पृत्वी में रहेंगे यदि आप लोगों को क्लेश पुर्व रैप्चर या क्लेश पच्छात रैप्चर के बारे में बात करते हुए सुनते हैं या यहां दावा करते हैं कि कोई हजार साल का राज्य बिल्कुल भी नहीं है तो उस भाग का उलेक करके उन्हें सच बताए जिसकी हम यहां चर्चा कर रहे हैं आप उन्हें पहले थिसलोनिक्यों अध्याई 4 और पहला कुरंतियों अध्याई 15 का भी उलेक करना चाहिए और उन्हें बताना चाहिए कि प्रभू एक प्रधान दुद की आवाज और आखरी तुरही की आवाज के साथ उत्रेगा और पवित्र लोगों को उसके साथ रहने के लिए हवा में उठाएगा जब आप इस रैप्चर में विश्वास करते हैं केवल तभी आप अपने विश्वास की रक्सा कर सकते हैं रैप्चर होने के लिए विश्वास से सहीध होने और देही में पुनरुथित होना जरूरी है क्योंकि पुनरुथान के साथ साथ रैप्चर भी आएगा जैसे ही हम पुनरुथित होंगे, हम रैप्चर के जाएंगे और हवा में उपर उठाए जाएंगे इसलिए रैप्चर और पुनरुथान एक ही है पहले पुनरुथान में भाग लेने का अर्थ हजार साल के राज्य में प्रभू के साथ रहना है रेप्चर होने का अर्ध भी इस पुरुथवी पर एक हजार वर्ष तक प्रभू के साथ रहना है तो फिर हमारा रेप्चर क्यों होगा क्योंकि परमेश्वर साथ कटोरू की विपत्या डाल कर इस पुरुथवी पर सब कुछ नश्ट कर देगा अर्थात वह अपने संतों को पहले ही रेप्चर कर लेगा ताकि नाश्ट की इन विपत्यों से वह अपनी संतानों को बचा सके संतों को पाप्यों से अलग करने के लिए और अपने विभीन गंतव्यों को दिखाने के लिए वह संतों का रेप्चर करेगा इस प्रकार हमें इन सभी बातों पर विश्वास करना चाहिए हमारे रेक्षर में, हमारे पुनरुथान में और हमारी सहाधत में कुछ लोगों के लिए पानी और आत्मा का सुसमचार विस्तार से प्रगट होता है जबकि अन्य के लिए यहां पूरी तरह से गुप्त रहस्य के रूप में रहता है इसी तरह संतों की शहाधत, पुनरुथान, रेक्षर और हजार साल का राज्य और नय स्वर्ग और पृत्वी पर उनका शासन सभी परमेश्वर के रहस्य है केवल नया जन्म प्राप करने वाले ही परमेश्वर के इन रहस्यों को प्रगट कर और दिखा सकते हैं और उन्हें इन रहस्यों में विश्वास दिलाने के द्वारा उसने उन्हें अंत्र के समय में जीने और स्वर्ग के राज्य में उनकी आशा के साथ उनकी सभी कठिनायों को दूर करने में शक्सम बनाया है आपको और मुझे इस तरह का विश्वास होना चाहिए इस तरह के विश्वास के बिना यानि यहां विश्वास की बिना की हमारा रैप्चर होगा हम नए स्वर्ग और पृत्वी में रहेंगे प्रभू हमें मृत्व को में से उठाएंगे जब हम मसी विरूदी के द्वारा मारे जाएंगे तब हमारा रैप्चर करेगा हवा में उठाएगा और हमें फिर से इस से पृत्वी पर वापिस लाकर उसके साथ 1000 साल तक शासन करने देगा हम इस अंतिम युक के कठीन और निराशाजनक जीवन के दोरान द्रड रहने में शक्सम नहीं होंगे संतो का एक सुंदर सपना होता है और कोई और नहीं बलकि हमारे परमेश्वर इस सपने को सच कर सकते है इस आशा के बिना हम इस निराशाजनक दुनिया में केवल दुख और पिडा में ही रहेंगे पॉलुस ने टिमूथियू से कहा कि जो सुंदर वस्तु उसे स्वांपी गई है उसे अपने पास रखे यहां सु समचार सुंदर है वैसे ही हमारी शहादत पुनरुथान और रैप्चर भी सुंदर है और इसी तरह हजार साल के राज्य और नए स्वर्ग और पृत्वी में रहना भी सुंदर है यह सभी अच्छी और सुंदर चीज़े है वे केवल संतों के हैं और वे सभी समझ में आने वाले विश्वास और आशा है भ्रम या कल्पना नहीं यह हमारी आशा और विश्वास है जो प्रभू ने हमें दिया है इन सब में विश्वास के साथ हमें इस यूग को उस दिन की आशा में जिना चाहिए जब हजार साल का राजिय और नया स्वर्ग और पृत्वी हमारे लिए लाए जाएंगे जिनका रैप्चर किया जाएगा वे कोई और नहीं बलकि आप और मैं है हमें विश्वा से जीना चाहिए उस दिन की प्रतिक्षा करनी चाहिए जब हम प्रभु के सामने खड़े होने पर हजार साल के राजिय और नया स्वर्ग और पृत्वी में राजिय करने के लिए रैप्चर होंगे परमेश्वर हमें बताते हैं कि जो आने वाला है वह जल्द ही आएगा महाकलेश की साथ वर्ष के अवधी के माध्यम के दोरान आने वाली विपतिया काफी हल्की और अल्पकालिक होती है क्या महाकलेश के साथ वर्ष के दोरान विपतिया बनी रहेगी कोई उन्हें कैसे सहन कर सकता है शुरुआती विपत्या कम होगी और जैसे जैसे समय अंतिम छोर के करीब आता जाएगा देखने के लिए और भी बहुत कुछ होगा जब सात्वी तुरही की विपत्या आएगी तो यहाँ एक बड़े विनाश्म बदल जाएगी जब सैतान संतों के विश्वास को हिलाने की कोशिश करता है तो वहाँ कलिश्या के कुछ अगुव की हत्या करके उनके सामने उदाहरन पेस करेगा सैतान कहे सकता है यदि तुम परमेश्वर का इंकार करते हो तो मैं तुम्हारी जान बक्ष दूँगा बले ही दुनिया बैतर हो जाए, फिर भी शैतान के प्रस्ताव के बारे में दो बार सोचना चाहिए तब उसके ठीक मन में वह यह सोचकर प्रभू का इंकार करेगा कि प्रभू उन साथ कटोरों की विपत्यों को उंडे रेगा और वहाँ इन विपत्यों के द्वारा लाए गए सभी कस्टों को सहेगा जो संथ जंगल जगत के अंध को जानते हैं वे न तो प्रभू का इंकार करते हैं और नहीं अपने विश्वास के साथ विश्वासगात करते हैं इसके अलावा क्योंकि हमारे दिन में पवित्रा आत्मा है वह हमें सहस देगा क्योंकि अंत के समय में परमेश्वर की सभी योजनाय जल्दी से पूरी हो जाएगी इसलिए उदासी के लिए कोई जगा नहीं होगी जब अल्पकाली प्विपतिया समाप्त हो जाएगी तो पुनरुथान होगा और इसके बाद रैप्चर आएगा जो हमें हवा में उठा देगा कलपना कीजी की देए में हमारा शरीर आत्मिक शरीर में रुपान तरित हो गए है और हम प्रभु की स्तूती करने है परमेशर के राजे में एक पूरी अलग दुनिया का आनंद ले सकते है सुन्दर और सूरुची पूरुनद जैसा कि हमने इस धर्ती पर पहले कभी अनुपव नहीं किया है चुकि आत्मिक सरीर समय और स्थान की सीमाओं से मुक्त है हमें एक अध्भूत और अती सुन्दर दुनिया में रहेंगे जिसमें हम जहां चाहे वहां जा सकते है हमें इतनी बड़ी आश्रीश देने के लिए में परमेशर को अपना सच्च धन्यवाद देता हूँ जाढ़ी आश्रीश अधिया मेंगे युकि झाल